आज को वीडियो बहुत इंपोर्टन है क्योंकि आज चलिए स्टॉक्स की मैं बात करने वाला हूं इनमें से कोई भी एक स्टॉक आप सब्सक्राइब कर सकते हो अपनी अनालिसिस का यूज करके यह जो स्टॉक्स मैं आपको बता रहा हूं इसमें यही बस कभी रह जाती है एंडिया में क्यक्कि स्कूल्स पर हम्हें बहुत सारी चीज़ेंस सिखा देते हैं लुगों का टाइम निकल जाता है लाइफ निकल जाती है और वह समझ नहीं पाते ही पैसे को इड्वेस्ट कैसे करना और पैसे कैसे बनाना है तो उसके लिए आपको research करना आना चाहिए हो, जैसे कि आपको पता है, हम लोगोंने कुछ courses launch किये हुए है, आपको ये website, जो मेरी website है, इस पर जा सकते हो, जो को उस market में 10,000-15,000 में मिलता है, उसी level का course मैंने यहाँ पे 1000 रुपए, 1100 रुपए, ऐसे rate पे निकाला हुआ है, इससे काफी सारे लोग सीख पाए, बहुत सारे students already enrolled है, 15-20,000 बच्चा बच्चा गया, बहुत सारे लोग हैं, अलगलग category के लोग है, age 15 से लेकर, age 50-60 तक के लोग है, जो एक course को सीख रहे हैं, और अच्छा लगता है आप लोग जब class देखते हो, और उसके बाद आप चीज़ आती है, जो हमें लगता है कि आपको पता होनी चाहिए, अपडेशन बिसिकली होते हैं, लाइस इनिटी चोटी-चोटी चीज़े हैं, जो बहुत महांगा हो रहा है, थोड़ा बहुत रेट किटाया भी है, बट स्टिल, रेट जो है वो आस्मान को चूर है, अब प या फिर ऐसे वहिकल्स हैं, जिनमें पेट्रोल और फ्यूल का कंसम्शन जो है, वो नहीं है, उनकी टेक्नलोजी आजकर मार्केट में मैशूर होती हुए दिख रही है, इंडिया के अंदर थोड़ा सा डिले चल रहा है, क्योंकि इंडिया के अंदर कोई भी चेंज आने से पहले लोग उसको एक्सेप्ट करना थोड़ा सा पॉल्मेटिक लोगों को लगता है, पर दिस्टिल आप जानते हो आने वाले टाइम के अंदर, जो इलेक्रिकल वहिकल्स हैं, जो बैटरी बेस्ट वहिकल्स हैं, वो हमेशा बूम में होने वाले हैं, उसके बहुत सारे अभी आप पेट्रोल जागर अवरेज करोंगे कब बैर, तो कार का कितना अवरेज चला जाता है, मैक्सिम से मैक्सिम से, अच्छे से अची कार का अगर आप लोगे तो 20 से उपर आवरेज नहीं जाता है, 20 किलोमेटर पर लिटर, पर जो इलेक्रिकल वहिकल्स होते हैं, इन अच्छे से अच्छे से नाब बनाया हुआ है, आज भी बैटरी जो हैं, तो मिलती है, स्टोरिज बैटरी जिनकी बहुत जादा फेमस हैं, आप कहीं भी जाओगे किसी भी इनवर्टर में, कहीं भी जाओगे, आपको एक्साइट की बैटरी पक्का मिलेगी, इवें बैस है, और आने वाले टाइम पे ऐसा लगता है, हमें आवाज से, कि वहीं जो है, यह आने वाले टाइम पे बूम करने वाला है, अभी मार्केट नीचे जा रहा है, जैसे कि आप जा रहे हो, इस वाज़े से सारे स्टॉक नीचे ही दिखेंगे आपको, तो अभी राइट है, इस टाइम पे अगर आप कोई भी स्टॉक पर्चेIST करना चाते हो, आप पर्चे रहा है, यहाँ कम्पनिद वाली वाली कम्पनी होती है, और एक साइड आप जानते हो, काफी टाइम से चल रहे है, एक अच्छी आपको आप्शन मिल सकता है, एक अच्छा स्टॉक का इसके अलावा नेक्स जो स्टॉक है जो थोड़ा सा रेट हाई हो सकता है बट स्टल एक ऐसी कंपनी इस कंपनी पे लोग आख बंद करके भरूसा करते हैं वो है टाटा है टाटा केमिकल्स का जो स्टॉक है ये भी आप बाय कर सकते हो अभी मार्केट डाउन चल रहा है हलका सा तो आप इसको 884 पे अभी भी मार्केट में उठा सकते हो और ये भी अच्छा आपको रिटर्न लॉंग तम में देने वाला है हमेशे एक चीज़ धियान रखना स्टॉक्स जो मैं आपको बताता हूँ जैसे जो स्टॉक्स बताने का मेरा मेन परपस होता है वो ये होता है कि आप आज वाला जो पैसा है उसको मटिपाई करके लॉंग टर्म में लंबा गेम खेल पाओ कभी भी ऐसा इसा इंसान स्टॉक मार्केट में एंटर नहीं करना चाहिए जिसको हर रोज या हर महीने अपना पॉर्टफोलियो चेक करना है कि यार मेरा कितना हो गया नीची हो ग लना चाहता है तो ट्रेडर्स की बात नहीं कर रहा है अगर कोई इन्वेस्टर की बात कर रहा हूं तो इन्वेस्टर का मतलब यह होता है वो एक और साल तक उसको पॉर्टफोलियो देखना ही नहीं है उसको छोड़ देना लेके क्योंकि वो रिटन उसको लॉंग टम में मि पर जाए तो उसमें डरना नहीं होता है तो वैसे एक अच्छा स्टाउक है टाटा केमिकल यह अच्छा साड़े-टाटा नौसर रुपे का है एक साइट का बहुत सस्ता है बढ़ तो यह एक अच्छा स्टाउक हो सकता है आपके पॉर्टफोलियों के अंदर नेक्स्ट है नेक्स्ट जो स्टाउक है जो की 786 रुपे का है यह भी एक आने वाले टाइम पे हमें अच्छा ग्रो करता हुआ स्टाउक दिखने वाला है उलेक्टर ग्रीन टेक तो इसको भी आप देख सकते हो इसकी भी आप थोड़ी एनालिसिस कर सकते हो लॉंग टम की बात कर रहा हूं हमेशा लॉंग टम में अच्छा ही गया है हमें देखने को मिला है 2020 में 70 रुपीज से लेकर अभी यह दिसंबर में आपको अराउंड 800 रुपर इपको अच्छा शूट किया है अच्छी कंपनी का बेस है यह लोग आने वाले टाइम पे आपको एक अच्छ करके आया है तो यह एक अच्छा स्टॉक आपके पूर्फोलियो में हो सकता है अगर आप चाहूं तो इसके कुछ शियर्स पाय कर सकते हो रिसर्च करके तो यह तीन स्टॉक जो है यह मुझे ऐसा लगता है इनमें से अगर आपका जो बजट है वह आपको अलाउ करता है तो आपने स्टॉक मार्केट में कोर्स लिया और आपने चीज सीखी कि भई मैंने यह देखा है कि आरे साइक इंडिगेटर होता है ट्रेडिंग एक्जामपल देके समझा रहा हूं और आरे साइक जो हम उपर चड़ाते हैं इंडिगेटर ग्राफ के तो उसके बाद मुझे यह करो इन पर वो सारे कॉंसेंट जो मैं आपको बताता हूं इन कोर्सिस के अंदर इस पर अप्लाई करके देखें अप्लाई करोगे तो आपको समझ में आएगा कि एक्शुल में ऐसे होता है स्टॉक मार्केट कोई जुआ नहीं है उससे डरना नहीं है कंपनीज अगर चल रह अगर कंपनीज चल रही है तो सोंग मार्केत चलता है कंपनी अगर थोड़ी बहुत डाउन होती है helaप लिगे-आफन वासे लिए हर पर आ चारी शीजए तो बिज Colonie से लेकर गंदा तर तो आपको डरना नहीं है आपको इस salon में उतारना है बट सीखने के लिए मैं आप तो बताया हुआ है इसके अलावा कैटलेस इंवेसंस तक जरूर जोइन करो इसमें मैं अपडेशन्स देता रहता हूँ चोटी-चोटी और बीच-पीच में चीजें जो आती है में समझ में बताता रहता हूँ उसमें कोई फीस नहीं है वो फ्री है उसको आप जोईन कर सकते हो काफी कुछ आपको सीखने को मिलेगा जो भी मेरी नॉलेज है पिछले आट-बिस साल की जो मैंने सीखा है अपनी लाइफ में और वो किया है कोशिश करता हूं कि आप लोग को तक पहुंचे क्योंकि मैं अब यही सोच के जी रहाँ कि मुझे चितना कुछ हाता है चितना कुछ मैंने सीखा है जितना कुछ मैंने बढ़ा है वससारी चीजें आपको सिखा हूँ जब चूटी चूटी चीजों को उतरने लगा है कि एक बच्चा एक स्टूरेंट बोलता है सब मेरे फादर दरते थे लिकिन अब उन्होंने स्क्राइब की चीजे देखी संझी तो अब उन्हें समझ भी है कि इस फाइन अब इस टोटली उसलेस इस फाइन इस फाइन इस फाइन वाला कमें उस्तों नीचे लिख सकते हो कमें सेक्षेन ओपन है कोई अब डाउट कंफूजन होता है तो जरूर बताओ कुछ और वीडियो चाहिए कोई और चीज चाहिए ज़रू बताओ हाज़े हो जाएगी खुछ रहो आगे बढ़ते रहो बैनत करते रहो तुमाग लगाते रहो पेडियोंस की रिस्पेक्टर रहो लाइफ में हमेशा अब बढ़ता है